स्वागत है आप सभी का xpclasses में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे class 10th english के poetry सेक्शन के अंतर्गत बुक first flight से चैप्टर सेकंड। इसके पहले एक चैप्टर poetry का चैनल में अपलोड हो चुका है। चैप्टर का नेम है डस्ट ऑफ स्नो, वो भी robert frost की एक poem है और ये भी robert frost की ही poem है। हालांकि ये poem जो है वो एक सिंबॉलिकल poem है और इसका जो टाइटल है fire and ice. Fire and ice, fire यहां रिप्रेजेंट करता है डिजायर को और आइस रिप्रेजेंट करता है यहां हेटरेड को, हेटरेड को। तो यहां ये poem सिंबॉलिकल poem है और इसमें ये बताया गया है कि कैसे यहां दो प्रकार के ओपिनियन है लोगों के। पहला ओपिनियन ये है कि ये दुनिया फायर से खत्म हो जाएगी, दूसरा ओपिनियन ये है कि ये दुनिया आइस से खत्म हो जाएगी। लेकिन इन दोनों ओपिनियन को ऑथर ने fire and ice से रिप्रेजेंट किया है, यानी सिंबॉलिकली उसको रिप्रेजेंट किया है। कैसे किया है इस poem में अपन लोग समझते हैं बहुत अच्छे से। तो देखिए जरा, some say the world will end in fire. अब ऑथर कहता है कि कुछ लोग कहते हैं some say the world will end in fire, कि कुछ लोग कहते हैं, यानी एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो ये कहता है कि the world will end in fire, कि जो संसार है वो नष्ट हो जाएगा अग्नि में, यानी आग की वजह से संसार नष्ट होगा। यानी अगर इसको साइंटिफिकली देखा जाए तो इस ग्रुप के लोगों का कहने का अर्थ यह है कि एक समय इतनी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ जाएगी कि जिसके कारण संसार नष्ट हो जाएगा। और दूसरा सम से इन आइस, और कुछ ऐसा कहते हैं कि ये संसार आइस यानी बर्फ से खत्म हो जाएगी, यानी इतनी ज्यादा संसार में बर्फ बढ़ जाएगी, इतनी शीतलता हो जाएगी कि सब लोग बर्फ से खत्म हो जाएंगे। अब लेखक इसी चीज को, इन्हीं दोनों ओपिनियंस को, विचार of two two group of peoples, कि जो दो प्रकार के लोगों के ग्रुप हैं, उनका जो आइडिया है, उनके जो विचार हैं, उस माध्यम से अगर देखा जाए तो वे लोग ये कहते हैं कि या तो आग से नष्ट हो जाएगी दुनिया या आइस से नष्ट हो जाएगी। लेकिन अब ऑथर इस पर अपने पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कहता है, यहां वो आग को क्या रिप्रेजेंट करता है और आइस को क्या रिप्रेजेंट करता है, ठीक देखें जरा। From what I have tasted of desire, अब from what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. अब ऑथर कहता है कि जहां from what I have tasted of desire, अब जहां तक कि इच्छा का सवाल है, जहां तक मैंने इच्छा का अनुभव किया, टेस्ट किया उसको, I hold with those, I hold with those, मैं उनके साथ हूं, यानी मेरा जो मत है उनके साथ होल्ड करता है। I hold with those who favour fire, जो फायर को फेवर करते हैं। यहां फायर का मतलब है वायोलेंस, एंगर, ये सब चीजें।
तो मैं अगर इच्छा का सवाल है, यानी जो अग्नि की बात कर रहे हैं कि अग्नि से संसार नष्ट हो जाएगा, वो अग्नि यहाँ रिप्रेजेंट कर रही है डिजायर को, यानी संसार में इतना इच्छाएं बढ़ जाएंगी बहुत कुछ पाने की कि वो इच्छाएं मनुष्य को एक दूसरे को नष्ट करने पर मजबूर कर देंगी, यानी दुनिया इसी में समाप्त हो जाएगी। तो ऑथर कहता है from what I have tasted of desire I hold with those who favour fire, कि मैं उनके साथ हूं जो फायर को फेवर करते हैं, क्योंकि जहां तक इच्छा का अनुभव है तो मनुष्य की इच्छाएं इतनी बढ़ जाएंगी कि वो इच्छा एक अग्नि का रूप धारण कर लेगी, क्योंकि हमारे अंदर जोश होता है बहुत कुछ पाने का, और जोश एक प्रकार की अग्नि है, तो वो इससे संसार नष्ट हो जाएगा। आगे ऑथर क्या कहते हैं, बट लेकिन if it had to perish twice, perish माने नष्ट होना, ट्वाइस माने दोबारा, टू टाइम्स, कि ऑथर कहता है बट इफ, लेकिन यदि it had to perish twice, it had to perish twice, कि अगर ये दोहरे तरीके से नष्ट होना है, होनी थी। अब थी शब्द हैड टू क्यों लगाया, क्योंकि ऊपर ये बात कही गई कि अग्नि से नष्ट हो जाएगा संसार, और कुछ लोग कहते थे आइस से नष्ट हो जाएगा, बर्फ से। तो अगर ये इस तरीके से होना था तो I think, तो ऑथर कहता है अब मैं सोचता हूं I know enough of hate, कि मैं पर्याप्त मात्रा में, I know enough of hate, कि मैं हेट के बारे में पर्याप्त मात्रा में ऐसा सोचता हूं, समझता हूं, जानता हूं, to say that for destruction ice, कि ये हेट ही जो संसार का जो दूसरा मत है, संसार के नष्ट होने का लोगों का दूसरा मत जो है, दूसरे ग्रुप ऑफ पीपल का जो विचार है वो ये कि संसार आइस से नष्ट हो जाएगा, तो मैं सोचता हूं हेट वो काम करेगी। अब यहां हेट को आई, आइस को मतलब हेट, हेट को आइस कहा गया, तो यहां ये समझने वाली बात है, ऑथर कह रहा है कि अगर ये संसार दोहरे तरीके से नष्ट होना है तो I think I know enough of hate, कि मैं जानता हूं, मैं पर्याप्त रूप से जानता हूं कि जो हेट है, घृणा है, वो to say that for destruction ice, कि वो आइस के कारण जो धरती का विनाश होना है उसके लिए पर्याप्त है। इज ऑल्सो ग्रेट, ये भी एक ग्रेट है, यानी कहने का मतलब ये अब एक बड़ा कारण है कि धरती नष्ट हो जाए। एंड वुड सफाइस, और ये पर्याप्त भी होगा, यानी घृणा ही पर्याप्त होगी संसार को नष्ट करने में। वुड सफाइस माने पर्याप्त होगी, यानी संसार या तो घृणा से नष्ट हो जाएगा पूरी तरह, क्योंकि लोगों के बीच आपस में एक दूसरे के प्रति बहुत बैर बढ़ जाएगा, हेट्रेड बढ़ जाएगी कि मनुष्य एक दूसरे को इसी में नष्ट कर लेगा। तो इस टाइप से ये robert frost के टू ओपिनियन है उनके नज़रिए से, ये दो ओपिनियन है। पहली चीज डिजायर और दूसरी चीज हेट्रेड, जो इस संसार को नष्ट करने में पर्याप्त है। तो I think ये जो poem है वो आपको क्लियर हो गई होगी। यदि क्लियर हुई है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसको अधिक से अधिक शेयर करिएगा। आधे आगे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।